नमस्कार सभी को, job study Guru ji YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। तो आज की वीडियो में आप सभी के लिए लेटेस्ट अपडेट आपके सीईटी एग्ज़ाम को लेकर, तो न्यूज़पेपर के अंदर क्या कुछ खबर आई है जानने के लिए सभी साथी वीडियो में बने रहें। तो सभी यहाँ पर देख सकते हैं, जिले के अड़सठ परीक्षा केंद्रों पर दो सेशन में पाँच और छः नवंबर को होगी सीईटी। तो यानी कि सीईटी का एग्ज़ाम आपके दो सेशन में होगा। परीक्षार्थियों को सुबह साढ़े आठ बजे करनी होगी रिपोर्टिंग, पांचवा ऑप्शन भरना होगा अनिवार्य है। यानी कि अगर आप चार ऑप्शन में से कोई भी नहीं भरते हो तो फिर आपको पांचवा जो आपको ऑप्शन दिया गया है वो आपको सिलेक्ट करके उसको आपको भरना होगा। इसके बाद में यहाँ पर आप देख सकते हैं, सीईटी यानी संयुक्त पात्रता परीक्षा के लिए जिला प्रशासन ने पूरी तैयारी कर ली है। परीक्षा के सफल आयोजन के लिए शिक्षा विभाग ने जिले में साठ से ज़्यादा परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं, जिनमें सत्रह हज़ार नौ सौ दो परीक्षार्थी शामिल होंगे। शिक्षा विभाग ने सभी परीक्षा केंद्रों की सूची तैयार कर ली है। परीक्षार्थियों की संख्या के अनुसार कुछ परीक्षा केंद्र रिजर्व भी रखे जाएँगे। परीक्षा होने के तीन दिन पहले सभी परीक्षा केंद्रों का निरीक्षण कर सुरक्षा के पुख्ता प्रबंधन प्रबंध किए जाएँगे। प्रशासन द्वारा सभी परीक्षा केंद्रों के दरवाजे व खिड़कियाँ की मरम्मत करवाने के आदेश दिए थे। परीक्षा को दो सेशन में आयोजित किया जाएगा। सुबह का सेशन जो होगा आपका वो दस बजे से ग्यारह पैंतालीस बजे तक की होगी। वह शाम के सेशन में दोपहर तीन बजे से शाम चार पैंतालीस तक होगी। सुबह के सेशन की परीक्षा के लिए परीक्षार्थियों को सुबह साढ़े आठ बजे परीक्षा केंद्र पर रिपोर्टिंग करनी होगी। शाम के सेशन में परीक्षार्थियों को डेढ़ बजे रिपोर्टिंग करनी होगी। पांच ऑप्शन वाले आएँगे उत्तर। सीईटी परीक्षा में एक प्रश्न के उत्तर के पांच ऑप्शन दिए जाएँगे। इस पांचवें ऑप्शन को तब भरना भरा जाएगा जब परीक्षार्थी उत्तर देने के लिए दिए गए चारों ऑप्शन में से किसी भी ऑप्शन को नहीं भरता है। इस पांचवें विकल्प में नोट अटेम्प्ट लिखा होगा, यानी परीक्षा परीक्षार्थी अगर किसी प्रश्न को अटेम्प्ट नहीं करता है और विकल्प में से किसी को भी नहीं चुनता है तो उसे यह पांचवा विकल्प भरना आवश्यक होगा। परीक्षा में कुल सौ प्रश्न पूछे जाएँगे। पांचवें ऑप्शन को भरने के लिए परीक्षार्थी को अलग से पाँच मिनट का समय दिया जाएगा। सभी ऑप्शन खाली छोड़ने पर नंबर काटे जाएँगे। ठीक है, इसके बाद में आप यहाँ पर देख सकते हैं, इसमें जो दिव्यांग परीक्षार्थियों को नज़दीक परीक्षा केंद्र अलॉट होंगे। दिव्यांग परीक्षार्थियों को नज़दीक परीक्षा केंद्र अलॉट किए जाएँगे ताकि लंबी दूरी तय न करनी पड़े और उन्हें किसी प्रकार की कोई असुविधा न हो। विभाग का प्रयास है कि लड़कियों के परीक्षा केंद्र भी उनके स्थायी पते के नज़दीक अलॉट किए जाएं। ठीक है, धारा एक सौ चौवालीस लागू रहेगी। पाँच छः नवंबर को परीक्षा के दौरान सभी परीक्षा केंद्रों के पाँच सौ मीटर के दायरे में धारा एक सौ चौवालीस लागू रहेगी। इसके अलावा परीक्षा केंद्रों वाले एरिया में कोचिंग सेंटर व प्रिंटिंग स्टेशनरी की दुकानें भी बंद करने बंद रखने के आदेश दिए हैं। परीक्षा केंद्रों में एम्बुलेंस की व्यवस्था और डायल एक सौ बारह की ई आर वी वालों की भी को भी अलर्ट जो अभी रखा जाएगा। और यहाँ पर सीईटी की परीक्षा के लिए साठ से ज़्यादा परीक्षा केंद्र स्थापित किए जाएंगे। परीक्षा के दौरान सुरक्षा के कड़े प्रबंध रहेंगे। नकल रहित परीक्षा आयोजित करवाने के लिए जिला प्रशासन ने पूरी तैयारी कर ली है। दो सेशन में परीक्षा होगी। कुलदीप सियाग, जिला शिक्षा अधिकारी। इसके बाद में जो रोडवेज की जो सुविधा, तो रोडवेज चलाएगा अतिरिक्त बसें। प्रदेश में ग्रुप सी और ग्रुप डी की भर्ती के लिए होने वाले कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट को लेकर परीक्षार्थियों के लिए रोडवेज अतिरिक्त बस चलाएगा। इसको लेकर कार्यकारी यातायात प्रबंधक अनिल चोपड़ा बुधवार को रोडवेज अधिकारियों की बैठक लेंगे। इस दौरान परीक्षार्थियों के लिए बस चलाने को लेकर रूपरेखा तैयार की जाएगी। कौन कौन से रूटों पर अतिरिक्त बस चलाने की जरूरत है। हालांकि मुख्यालय में अभी तक परीक्षा परीक्षा को लेकर पत्र नहीं आया है। तो ये भाई कुछ अपडेट थी आपके सीईटी EXAM को लेकर। उम्मीद करता हूँ ये जानकारियाँ आपको अच्छी लगी होगी। आप सभी इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और भाई आगे शेयर करें। आज की हमारे इस वीडियो में इतना ही। Thank you. जय हिंद, जय भारत।